Hello friends, welcome once again in Sunder Sir's classes. How are you? Hope you all will be fit and fine. मैं Sunder sir एक बार फिर सबका स्वागत करता हूं Sunder Sir's Classes में। तो स्टूडेंट्स, जैसे कि हमारी सीरीज प्रीवियस वीडियो से शुरू हुई थी, हमारी नई जो सीरीज है विशेष तौर पे cet एग्ज़ाम के लिए, hssc के लिए या किसी प्रकार के जो अगर आप defence सर्विसेज की अगर आप तैयारी करें लाइक एयरफोर्स या नेवी के लिए या एनडीए के लिए, तो हर प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में आपके लिए ये वीडियो पर्टिकुलर ये सीरीज़ जो है बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होने वाली है। तो चलिए हम शुरू करते हैं हमारी जो आज की सीरीज़ का सेकंड वीडियो है, पार्ट टू है एडवर्ब्स एंड इट्स काइंड्स। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था एडवर्ब्स, उसका मीनिंग और उसके काइंड्स के बारे में कि three kinds of adverbs are there. और आज हम उसी जो तीन जो काइंड थी उसमें से जो फर्स्ट थी हमारे पास कि सिंपल adverb. तो सिंपल एडवर्ब्स में भी हम अगर आप देखें आगे तो सेवन पार्ट्स इसके होते हैं, adverbs of manner, adverbs of time, adverbs of place, region. तो इस प्रकार से जो है हम सभी इन वीडियोस के बारे में जो है एक एक करके विस्तार से पढ़ेंगे, पूरे एक्सप्लेन, क्योंकि जब तक किसी टॉपिक को अगर आप जड़ तक नहीं समझ सकते हो तब तक आप जो है उस टॉपिक के बारे में अच्छी तरीके से आप समझ नहीं पाते। तो इस वीडियो में मैं आज जो आपको बताने जा रहा हूँ उसमें हम लेंगे adverb of manner कि जो कि क्या शो शो how कि क्या यानी कैसे, adverb of manner के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो एक बार फिर उन फ्रेंड्स से जिन्होंने वीडियोस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए स्टूडेंट्स अपना शुरू कर लेते हैं अपना ये वीडियो। तो स्टूडेंट्स देखिए, सबसे पहले जब आप बात करते हैं हमारे पास कि सिंपल एडवर्ब्स के, सिंपल एडवर्ब्स में हमने जो बात आती है सबसे पहले जो आता है वो आता है हमारे पास adverb of manner. मैनर काम करने का तरीका, मीन्स how, जो बताता है हाउ कि कोई काम कैसे हुआ, यानी जो वर्ब होती है उसका मैनर बताया जाता है कि हाउ, ये इसके अंदर इसका आंसर मिलता है, वो हमारे पास होती है एडवर्ब्स ऑफ मैनर। देखिए ये जो adverb of manner है ये बाकी सभी adverb से थोड़ा सा अलग है और थोड़ा सा डिटेल में भी जो है मैं इसको बताना चाहूँगा। तो जब बात करते हैं देखिए इसमें आमतौर पे जो adverb of manner होती है वो कोई भी एडजेक्टिव होता है उस एडजेक्टिव के लास्ट में एल आई लगवान लगाने से ये हमारे पास adverb बन जाती है। लेकिन यहाँ स्टूडेंट्स अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि हर वो वर्ड जिसके पीछे एल वाई लगा होता है हम उसी को adverb समझ लेते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको आपको यही चीज़ बताऊंगा कि किस प्रकार से कुछ एक्सेप्शंस होते हैं उनको आपने ध्यान में रखना है। तो इसमें देखिए स्लो क्या है हमारे पास, स्लो एक एडजेक्टिव है, स्लो से बन गया स्लोली, ग्लैड, ये भी एडजेक्टिव है, ग्लैडली। ऑनेस्ट, ऑनेस्ट भी हमारे पास क्या है, एडजेक्टिव है, तो इससे बन गया ऑनेस्टली। यानी कि अगर आप देखोगे इसमें तो लास्ट में क्या है, एल वाई लग गया, तो हमारे पास adverb बन गया ये एल वाई लगा के। अब इसको एक चीज़ ये जो मैं बता रहा हूँ आपको, ये जो टेबल जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये जो टेबल है इसको आपने बहुत ही ध्यान से देखना है, क्योंकि ये जो टेबल हमारी है ये आपको जो, जो डाउट्स हैं उसको वो दूर करेगी। देखिए ये हमारे पास नाउन है, ये एडजेक्टिव फॉर्म है उस वर्ब की, और ये उसका adverb फॉर्म है। यहाँ इस को आपने ध्यान से देखना है। जैसे हमारे पास एक वर्ब है कवर्ड, कवर्ड ये नाउन है, अपने आप में एक नाउन है, तो इसका जो कवर्डली जो वर्ड बनता है कवर्डली, देखिए ये ध्यान रखना इसमें कि कवर्डली वर्ड जो है ना ये एल वाई हालांकि लग गया, लेकिन ये क्या है, ये इसकी एडजेक्टिव फॉर्म है, adverb फॉर्म नहीं है, इसका ध्यान रखना है। तो इसकी फिर adverb फॉर्म क्या बनेगी, adverb में अगर इसको हमने यूज करना हो इसके adverb फॉर्म में, तो ये आएगा इन अ कवर्डली मैनर। इस प्रकार से आप यूज करोगे तब आपका ये adverb फॉर्म इसकी बनेगी। उसी प्रकार से निगर्ड, निगर्ड भी जस्ट लाइक ए माइजर, इसका मीनिंग भी जैसे माइजर से मिलता जुलता होता है, तो निगर्डली ये भी इसका एडजेक्टिव रूप है। इसका भी अगर हमने adverb बनाना हो तो इन अ निगर्डली मैनर हमें यूज करना पड़ेगा। नेक्स्ट वर्ड ले सकते हैं हम माइजर, कंजूस। माइजरली, माइजरली वर्ड हमारा क्या है, एडजेक्टिव फॉर्म, ये एडजेक्टिव है, और इसका अगर हमने adverb बनाना पड़ेगा तो किस में जाना पड़ेगा adverb फॉर्म के लिए, ये इन अ माइजरली मैनर। इसी प्रकार से जैसे स्कॉलर, स्कॉलर वर्ड होता है तो स्कॉलरली जो है ये भी हमारा क्या है, एक एडजेक्टिव फॉर्म है। इसका भी अगर हमने adverb फॉर्म बनाना है तो in a scholar, in a scholarly manner हमें यूज करना पड़ेगा। तो स्टूडेंट्स देखिए इस चीज़ को आपने ध्यान से रखना है, इस बात को आपने ध्यान रखना है कि ये इनकी एडजेक्टिव फॉर्म और adverb फॉर्म में अंतर होता है। मीन्स हर जो वर्ड जिसके लास्ट में एल वाई लगा होता है तो वो वर्ड आपका adverb नहीं होता। अब जैसे कुछ एग्जाम्पल, जैसे देखिए ही इज अ माइजर। अब माइजर हमारे पास ये, ये सेंटेंस हमारा ठीक है क्योंकि माइजर एक नाउन है, तो ही इज अ माइजर, तो ये एक वाक्य सेंटेंस हमारा। अगला देखिए जैसे he is a miser man. अब यहाँ इस सेंटेंस में गलती क्या है कि देखिए यहाँ पर माइजर अपने आप में ही एक नाउन होता है, तो दो नाउन हमने नहीं रखनी है यहाँ पर। हमने या तो आप लिखोगे ही इज माइजर, अगर मैन इसके बाद हमने माइजर लगाना है तो मैन को नहीं लगाएंगे हम, या सीधा हम लिखेंगे he is a miser बस इतना ही लिखेंगे, क्योंकि मैन भी नाउन और माइजर भी अपने आप में नाउन है, तो ये सेंटेंस ऐसे रॉन्ग हो जाएगा। तो इसको हमने ठीक लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे? ठीक, हम अगर दोनों वर्ड हमने यूज करने हैं तो हमने ठीक कैसी फॉर्म बनेगी इसकी, he is a miserly man. अगर आप यहाँ पर अगर मैन भी लगाना चाहते हो और माइजर का यूज भी, तो यहाँ इसका एडजेक्टिव फॉर्म, अब देखिए ये नाउन है, नाउन से पहले अगर आया है तो क्या आता है, नाउन से पहले हमेशा एडजेक्टिव आता है, तो ये इसकी एडजेक्टिव फॉर्म आ गई। तो ये आपका सेंटेंस जो अगर इस प्रकार से, तो ये आपका सेंटेंस ठीक बनेगा, ये सेंटेंस आपका रॉन्ग होगा, इस चीज़ को ध्यान में रखना है। जैसे ही बिहेव्ड माइजरली, अब देखिए यहां पर हमारे पास वर्ब है, ये वर्ब के बाद हमने ADVERB लगाना है, लेकिन ये देखिए वर्ड क्या है, माइजरली। माइजरली क्या है, माइजरली तो हमने देखा है कि माइजरली जो है वो तो हमारे पास एडजेक्टिव फॉर्म है, इसका मतलब ये हमारा सेंटेंस क्या है, रॉन्ग है, तो इसको करेक्ट लिखना पड़ेगा। अगर हम करेक्ट इसको एज एडजेक्टिव लिखेंगे तो सॉरी ADVERB के रूप में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, फिर हम ये लिखेंगे he behaved in a manner, in a miserly manner. तो ये अगर आपने ADVERB के रूप में यूज करना है माइजरली को, तो आपको इस तरीके से ये सेंटेंस अगर आपको ये सेंस में लिखना है, he behaved in a miserly manner, आप इस प्रकार से सेंटेंस को लिखेंगे। तो स्टूडेंट्स मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो मैंने छोटा सा जो चीज़ आपको ये टेबल बताई है, इसका आप ध्यान रखेंगे कि एडजेक्टिव फॉर्म और ADVERB फॉर्म में क्या अंतर है। ओके स्टूडेंट्स, अब देखिए कुछ एक डिफरेंसेस मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर हमारे पास क्या है, कुछ ऐसे words, some words used in adverb and adjective in the same form. कुछ हमारे पास ऐसे वर्ड्स होते हैं जो कि ADVERB में भी यूज होते हैं और एज एन एडजेक्टिव भी यूज होते हैं, लेकिन इनमें विशेष बात क्या है कि इनके मीनिंग में अंतर आ जाता है, इनके मीनिंग्स जो है वो बिल्कुल ही अलग होता है। इस चीज़ का ध्यान रखना है, दोनों सेम वर्ड सेम होते हैं बट डिफरेंट इन मीनिंग्स। जैसे कि कुछ वर्ड्स हमारे पास कैसे, जैसे like fast, straight, outright, direct, hard, late, high, safe, quiet. ये वर्ड ऐसे हैं जो एडजेक्टिव भी हैं और ADVERB भी हैं, यानी एडजेक्टिव और ADVERB दोनों के रूप में काम करते हैं, लेकिन इनके वे ऑफ यूज जो है वो डिफरेंट है, इनका मीनिंग भी डिफरेंट डिफरेंट होता है। कुछ एग्जाम्पल देख सकते हैं इनके लिए, इनको समझने के लिए। जैसे लाइक देखिए, ही वर्क्स हार्ड, यहाँ पर भी हमारे पास हार्ड वर्क है और यहाँ पर भी इट्स ए हार्ड टास्क। अब देखिए यहाँ पर भी हमारे पास हार्ड है, यहाँ पर भी हार्ड है, बट इन दोनों सेंटेंस में एक सेंटेंस में हार्ड वर्ड है, जो वर्ड है वो एज एन एडजेक्टिव यूज हुआ है, और एक सेंटेंस में hard word as an adverb use हुआ है। तो आप देख सकते हैं इसमें कि यहाँ जो यूज हुआ ही वर्क्स हार्ड, यानी ये वर्ब्स के बाद आ रहा है ये, तो यहाँ पर जो हार्ड है वर्क्स की वो एक बता रहा है कि, कि वो काम कैसे करता है। तो यहाँ पर जो हार्ड है ये हमारे पास क्या है, adverb के रूप में काम कर रहा है। अब यहाँ पर जो हार्ड है इसके तुरंत बाद क्या आ रहा है? टास्क। टास्क क्या है हमारे पास? नाउन। तो नाउन से पहले अगर वर्ड आ रहा है तो इसका मतलब नाउन से पहले क्या आता है? एडजेक्टिव आता है। तो यहाँ पर हार्ड हमारे पास एज एन एडजेक्टिव काम कर रहा है। तो इस प्रकार से और एग्जाम्पल ले सकते हैं, just like he wakes up early, यहाँ हमारे पास है अर्ली और यहाँ पर भी अराइव्ड बाय अर्ली। देखिए यहाँ पर भी अर्ली है और यहाँ पर भी अर्ली है। तो ये शायद आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर इस सेंटेंस में अर्ली क्या है। इस सेंटेंस में जो अर्ली है वो हमारे पास क्या है, वो adverb के रूप में काम किया जा रहा है। और यहाँ पर देखिए अर्ली, अर्ली के तुरंत बाद फ्लाइट, फ्लाइट क्या एक नाउन है, तो नाउन से पहले अगर ये वर्ड आ रहा है तो यहाँ पर ये क्या है, एडजेक्टिव के रूप में एज एन एडजेक्टिव काम कर रहा है। और एग्जाम्पल भी देख सकते हैं, जैसे डोंट टॉक लाउड, यहाँ पर हमारे पास है लाउड और यहाँ पर भी क्या है, इन्हें लाउड टोन। तो दोनों में सेम वर्ड है, बट यहाँ पर देखिए वर्ब के तुरंत बाद आ रहा था ये, तो यहाँ पर ये एडजेक्टिव का काम, सॉरी adverb का काम कर रहा है। और यहाँ पर देखिए टोन अपने आप में एक नाउन है, नाउन से पहले यहाँ पर ये क्या है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है। तो ऐसे और भी एग्जाम्पल आप इन वर्ड्स के देख सकते हैं, आप खुद भी बना सकते हैं ताकि दोनों में अंतर आप समझ सके। देखिए अंतर बहुत ही महत्वपूर्ण होता है दोनों वर्ड्स में कि ये एडजेक्टिव है या फिर ये adverb का काम। एडजेक्टिव की सीधी पहचान होती है कि adjective is always followed by a noun, simply बात है। अब कुछ और देखिए, कुछ हमारे पास ऐसे एडवर्ब्स होते हैं जिन जो डिफरेंट मीनिंग्स होते हैं, जो वर्ड्स जो है देखने में एक जैसे पर दोनों के मीनिंग जो है अलग अलग होते हैं। जैसे हमने देखा, हमने पहला वर्ड लिया लेट और लेटली, लेट और लेटली। अब यहाँ पर देखिए लेट का मतलब होता है देरी से, कोई भी सामान देरी से, और लेटली का होता है हाल फिलहाल, यानी एट प्रेजेंट, इन दिनों में। जैसे हम कहते हैं भाई इन दिनों में, हाल फिलहाल, इन दिनों में। एग्जाम्पल देख, जैसे ही केम लेट इन, यहाँ पर लेट जो है वो क्या है, यहाँ पर भी लेट क्या है, एक एडजेक्टिव, हालांकि adverb का ही काम कर रहा है ये कि केम कब आया, वो लेट आया, तो adverb ही है, लेकिन इसका मतलब है वो देरी से आया, इसका मतलब है देरी से। अब अगर इस एग्जाम्पल को देखें, I haven't seen him lately, हालांकि ये भी क्या है, adverb का ही काम कर रहा है, यहाँ पर भी ये adverb है, ये भी adverb है, दोनों ही adverb है, लेकिन दोनों के मीनिंग में अंतर होता है। तो यहाँ पर भी लेटली का मतलब क्या, I haven't seen him lately, इन दिनों में मैंने उसे नहीं देखा है, हाल फिलहाल या इन दिनों में मैंने उसे नहीं देखा है, तो मीनिंग दोनों का अलग-अलग होता है। इसी प्रकार से देखिए, जैसे एक वर्ड हमारे पास हार्ड और एक वर्ड होता है हार्डली। अब दोनों ही वर्ड क्या है हमारे पास, दोनों ही वर्ड जो adverb हैं, दोनों ही वर्ड हमारे पास वर्ड जो है ये हमारे adverb हैं, लेकिन फिर भी दोनों में मीनिंग में डिफरेंस है। जस्ट लाइक देखिए, ही वर्क्स हार्ड, To make his both ends meet. तो हार्ड का होता है मेहनत से, जैसे है ना मेहनत से, मेहनत से करता है वो। फॉर अब यहाँ पर दूसरा देखिए, he hardly does any, hardly का मतलब बड़ी मुश्किल से, शायद ही, वो शायद ही मेहनत करता हो। तो हार्डली और हार्ड दोनों में बिल्कुल डिफरेंट मीनिंग है दोनों का, तो इस चीज़ का अंतर भी रखना है। कुछ एक वर्ड और भी, जैसे फ्री और फ्रीली, ये देखिए बहुत ही कॉमन वर्ड हैं, लेकिन दोनों के मीनिंग जो है आपको ध्यान में रखने हैं। दोनों ही वर्ड्स ये ADVERB हैं, बट इनके मीनिंग में डिफरेंस है। फ्री का मतलब होता है कोई भी चीज़ मुफ्त में, और फ्रीली होता है स्वतंत्रता से कोई काम करने की, जैसे आज़ादी हो उसके लिए यूज़ किया जाता है। दो, दो, दो वर्ड्स हमारे पास और होते हैं, एक लाउडली और एक अलाउड। दोनों वर्ड का मतलब ऊंचाई से होता है, लेकिन दोनों में डिफरेंस है। वो डिफरेंस क्या है, देखिए पहला वर्ड जैसे हम लेते हैं लाउडली। लाउडली का मतलब होता है with a lot of noise, बहुत ऊंची आवाज़। कितनी, जैसे शोर, मेकिंग ए नॉइज इज लाइक, तो वो क्या है कि लाउडली, बहुत ज़्यादा ऊंची जोर जोर से आवाज़ आ रही हो तो उसको हम बोलते हैं लाउडली। दूसरा वर्ड होता है हमारे पास अलाउड। अलाउड का मतलब इतनी आवाज़ होनी चाहिए कि ऑडिबल फॉर ऑडियंस, कि जो श्रोता है उस बात को सुन सके। जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम स्टूडेंट को बोलना है या हम आ, कई बार आवाज़ आती है सर सुन नहीं रहा, तो फिर क्या कहते हैं हमें, स्पीक अलाउड, थोड़ा सा इतना ऊंचा बोलिए कि हम सुन सके। जैसे हम स्टूडेंट से कहते हैं, स्टूडेंट आवाज़, आवाज़ धीमी आवाज़ में बोलता है तो टीचर कहता है प्लीज़ स्पीक अलाउड, भी थोड़ा ऊंचा बोलो, इतना ऊंचा बोलो कि मैं सुन सकूं। तो अलाउड का मीनिंग होता है कि ऑडिबल फॉर ऑडियंस, इतनी ऊंची आवाज़ कि जिसको कि श्रोता सुन सके। और लाउडली का मतलब विद लॉट ऑफ नॉइज, बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो रहा हो तो वहाँ हम लाउडली का यूज़ करेंगे। तो इस प्रकार से ये दोनों वर्ड्स में भी डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स ये था मेरा आज का लेसन। इस लेसन में मैंने जो आपको बताया कि adverb of manner के बारे में, और उम्मीद करता हूँ कि जो चीज़ें मैंने बताई है आपको जो है अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी। इसका नेक्स्ट पार्ट जो है देखना मत भूलिए। नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको ADVERB के दूसरे जो ADVERB ऑफ प्लेस है, ADVERB ऑफ रीजन है, ADVERB ऑफ जितने भी जो हमारे पास रीजन वगैरह है या प्लेस है, टाइम है, तो इन सब के बारे में भी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और जैसे ही इसके एक्सप्लेनेशन ख़त्म हो जाएगी उसके बाद जैसा कि पहले भी था उसी प्रकार से आपको एक प्रैक्टिस एक्सरसाइज की वीडियो भी आएगी, जिसमें आपने ADVERB से संबंधित आपको प्रैक्टिस करने के लिए सेंटेंसेस मिलेंगे। तो स्टूडेंट्स आप ठीक इसी प्रकार से लगातार मेरे साथ बने रहिए और फिर मिलते हैं एक और नई वीडियोस के साथ। तब तक have a nice day, thank you.